Hey guys, मेरा नाम है सौरफ मैं पिछले 8-10 दिनों से Samsung Galaxy Note 20 को यूज़ कर रहा हूँ अपना as a primary device यूज़ कर रहा हूँ तो काफी अच्छे से मैंने इस phone को टेस्ट कर रहा है और खासका इस phone में टेस्ट कर रहा है मैंने gaming को भी कि आज के डेट में 2022 तो खतम होने गया 2023 में इस टैप पे हमें कैसा performance देखने को मिलता है Samsung Galaxy Note 20 से ये device आज के डेट में आपको नया देखने को नहीं मिलता है अगर आपको लेना होगा तो आप सिर्फ second hand ही ले सकते हूँ वहीं एक option है आपके पास तो क्या आपको आज के डेट में 25-30,000 रुपे लगा कर Samsung Galaxy Note 20 को लेना चाहिए या फिर ने especially gaming के लिए वहीं आज हम जानेंगे इस वीडियो में कि हमें इस फोन से कैसी gaming performance देखने को मिलती है fps drops वगरा होते हैं या फिर नहीं या फिर नहीं हीटिंग की इशू कैसी देखने को मिलती है सारा कुछ तो चलिए बात करते है कि हमें कैसी performance देखने को मिलती है तो सबसे पहले हमने बात कर लेते इस फोन के कुछ normal specs के बारे में तो display की बात कर लेते इस फोन में हमें देखने को मिलता है camera की बात करें तो 64 megapixel का triple rear camera setup देखने को मिलता है इस फोन में 10 megapixel का selfie camera देखने को मिलता है battery की बात कर तो 4300 damage की battery देखने को मिलती है और 25 watt का charger साथ में देखने को मिलता है मैंने इस फोन में bgmi और cud दोनों को ही काफी अच्छे से test कर रहा है ज्यादा तर लोग bgmi में ही ज्यादा interested है तो हम उसी के बारे बात करें कि उसमें कैसी हमें performance देखने को मिलती है graphic setting वगरा कैसे देखने को मिलते है तो सबसे पहले हमने बात कर लेते graphic setting की तो यहाँ पर हमें smooth में extreme तक का option देखने को मिलता है और HDR की बात करें तो बस ultra तक कहीं यहाँ पर आपको option देखने को मिलता है मैं दोनों settings के ही बारे में आज आपको बताने वाला हूँ smooth plus extreme के बारे में भी और HDR plus ultra के भी बारे में लेकिन मैं जो हूँ generally खेलता हूँ smooth plus extreme में ही तो उसी के बारे में सबसे पहले हमनों बात कर लेते है तो smooth plus extreme के बारे में बात करें तो इस settings में आपको किसी भी तरह के कोई भी frame drops किसी भी तरह के कोई भी lags वगरा कुछ भी देखने को नहीं मिलता है बहुती smooth experience आपको देखने को मिल जाएगा Note 20 smooth plus extreme settings में बस हाँ थोड़े बहुत rush के time पे जब आप rush कर रहे हो कहीं पर या फिर hot drop वगरा में उस time पे हलका फुल का थोड़ा बहुत frame drops वगरा देखने को मिलता है आदरवाइस किसी भी तरह कहा में कोई भी frame drops वगरा देखने को नहीं मिलता है पूरे matches में चाहे हम TDM की बात करें या फिर long matches की बात करें जैसे की wrangle हो गया या sandhawk वगरा हो गया मेरा जो experience रहा वो smooth plus extreme settings में मुझे बहुती ज़ादा smooth experience देखने को मिल गया इस settings में phone जो है वो heat भी नहीं होती है थोड़ा बहुत warm ज़रू है लेकिन hitting कैसी कोई भी major issue इसमें मुझे देखने को नहीं मिली ये तो होगी smooth plus extreme settings की बात अब अगर हम बात कर ले higher settings की जैसे की HDR plus ultra की तो इस settings में fps drops वगरा काफी ज़ादा बढ़ आते हैं इस graphics देखने में बहुती ज़ादा मस लगते हैं लेकिन वही पर fps drops काफी ज़ादा होते हैं और HDR plus ultra में आप खेलोगे तो इस case में आपको lags वगरा भी देखने को मिलते हैं जब आप rush करोगे या फिर normal matches भी खेलोगे वगरा भी खेलोगे तो वहाँ पर भी आपको lags और frame drops वगरा देखने को मिलते हैं और इस settings में आपको heating की इशू काफी ज़ादा देखने को मिल जाएगी हाँ मैं जानता हूँ कि normal settings में हमें heating की इशू देखने को नहीं मिलती है लेकिन high settings में heating की इशू काफी जादा बढ़ जाती है जिसकी वज़ा से frame drops और lags वगरा हमें देखने को मिलते हैं इस phone में बेलोड़ी वुल्स नढ़ ऴशूपब लोग खा-बॉज़ शुबılar five is not no mercy the red team is in the lead झाँ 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 तो दोनों ही सेटिंग्स में लो सेटिंग्स की बात करूँ चाहे हाई सेटिंग्स की बात करूँ मुझे कुछ इस तरह का एक्सपीरिंस देखने को मिला ने सामसंग गैलेक्सी नोट टुन्टी से मैं प्रसनल रिकेमेंट करना चाहूँ कि अगर आप लोग को ये फोन आपको गेमिंग के लिए लेना है तो हाई सेटिक्स में मत ही खेलना अगर आप लोगों को खेलना है तो लो सेटिक्स में ही स्मूथ प्लस एक्स्ट्रीम में ही खेलना तो ही जाके आपको जहाँ अच्छा परफॉमेंस देखने को मिलेगा बिना किसी लैक्स बिना किसी फ्रेम डॉस अगरा के ना ही हीट होती है ना ही बैटरी जल्दी ड्रॉप होगी जो कि आज की डेट की जाप से बहुती जादा कम है अगर आप कंटिन्यू चाहे आप टीडियम खेलो या फिर लॉंग मैचेस खेलो अगर कंटिन्यू आप लोग एक घंटे की गेमिंग करते हो तो उसकेस में आपकी जो बैटरी ड्रॉप होगी इस फोन की वो है 28 से 30% के आ 11% के आसपास में ही बैटरी ड्रॉप देखिने को मिली इस फोन से तो अब बात आती है मेरी ओपेनियन की कि क्या आप लोगों को सैमसंग गालेक्सी नो टर्टी स्पेशली गेमिंग के लिए इस टैम पे या 2023 में लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए तो मैं कि आप लोग स्मूथ प्लस एक्स्ट्रीम सेटिंग्स में ही गेम प्ले करो ना कि HDR प्लस अल्टरा में स्मूथ प्लस एक्स्ट्रीम्स में क्या होगा कि आपको काफी अच्छा पर्फॉर्मेंस देखने को मिल जागा काफी स्मूथ एक्स्पीरियंस भी देखने को मिल जाग तो वीडियो को लाइक करना, बिल्कुल भी मत भूलना, अगर आपको चैनल पर नहीं हो, तो नीचे आपको एक रेट कर लगा, सब्सक्राइब को बटन देखने को मिल जाएगा, तो उसे दबा कर आपको सब्सक्राइब जरूर कर ले ना, मिलते फिन एक वीडियो में, थैंक् झालना, धालना, तो झालना था ज कर लेग भूल ऑंता अपको जट पे जएगास झालना हो, और आपको भलतों नहीं हो, तो तो थार आउडियो, तो GLORIA TALK क 45 जडरेब जरूशसे पेफ़ हो, तो उसे बड़ता